Punjab के नए DGP वीके भावरा होंगे, ये कोई नई खबर नहीं है, लेकिन खबर यह है कि इनके पहले जो DGP थे सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय, ये आखिरकार क्यों हटे? तो आपको ध्यान होगा ये जो चट्टोपाध्याय हैं, तीन महीने के अंदर ये तीसरे DGP हैं जो इनको हटाकर अब जो वीके भावरा को बनाया गया है। आखिरकार Punjab में ऐसा क्या चल रहा है कि वहां एक महीने बाद ही DGP को बदलने की जरूरत पड़ी? तो आप याद करेंगे कि यह पहला प्रदेश देश का ऐसा है जहां DGP की नियुक्ति को लेकर एक ही पार्टी, रूलिंग पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और CM दोनों में लड़ाई हो रही है। हम सबने देखा कि DGP पोस्ट को लेकर किस तरह से चरणजीत सिंह चन्नी से खुली बगावत ये नवजोत सिंह सिद्धू ने की थी, जो प्रदेश के अध्यक्ष है कांग्रेस के। आखिरकार ये समझौता दिल्ली में जाके हुआ। चरणजीत सिंह चन्नी के पास जरूर कोई ऐसी बात रही होंगी जिससे उनको पता लग रहा होगा कि जो चट्टोपाध्याय है उनको अगर DGP बना दिया गया तो प्रदेश के हालात ठीक नहीं रहेंगे, इसीलिए शायद वो नहीं बनाना चाह रहे थे। कोई तो कारण होगा चन्नी को जो पता है। आखिरकार जो इर्द गिर्द अफसर होते हैं वो सारी चीजें बताते हैं, इंटेलिजेंस विभाग होता है वो सारी चीजें बताता है। और दूसरी तरफ जो कैप्टन Amarinder सिंह हैं, जो कांग्रेस से उस समय छोड़कर गए थे और अब अब तो अपनी पार्टी बना ली है, वो ये खुलेआम कह रहे थे कि ये जो ये जो सिद्धू है इसकी दोस्ती पाकिस्तान के जनरल से है, प्रधानमंत्री से है, और ये जो ड्रोन आ रहे हैं आए दिन, जो नशे की खेप आ रही है, जो हथियार आ रहे हैं, ये और ज्यादा बढ़ जाएंगे, फिर रोक नहीं पाएंगे अगर CM बना दिया गया नवजोत सिंह सिद्धू को। तो उस समय जब फजीहत हुई तो ये सारे आरोप लगे, बाकी चीजें खुलकर आई। कैप्टन Amarinder सिंह विरोध में हो गए क्योंकि वो एक देशभक्त व्यक्ति हैं, आर्मी से आते हैं भाई, तो उनके विरोध के कारण पार्टी जो आला कमान है, यानी दिल्ली में जो सोनिया माता हैं, उन्होंने तय किया कि चलिए विवाद हो रहा है नवजोत सिंह सिद्धू पे, इसको ना बनाया जाए। तो एक रबर स्टैंप ढूंढनी थी, चन्नी को खोज लिया गया। लेकिन चन्नी कम से कम इतना समझने लगे कि भाई अब उनको CM बनने का मौका आया है और वो तब बनाया जा रहा है जब तीन महीने बाद चुनाव है, तो क्या तीन महीने के लिए वो मुख्यमंत्री बनेंगे या लंबे समय के लिए? और इसीलिए उन्होंने ये सोचा कि यदि इस तीन महीने में एक रोल मॉडल प्रस्तुत कर पाए वो, तो शायद उनकी कुर्सी आगे भी कंटिन्यू रह जाए। जो लोग ये कह रहे हैं कि चन्नी तो रबर स्टैंप है, इसको तो कुछ पता ही नहीं है, इसको तो नॉलेज ही नहीं है, नवजोत सिंह सिद्धू आए दिन मजाक बनाता है, तो ऐसे में कम से कम वो अपनी काबिलियत को प्रूव करना चाहते थे और इसीलिए उन्होंने तय किया कि वो जो है कुछ भी हो सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय को यहां पर DGP नहीं बनाएंगे। लेकिन नवजोत सिंह सिद्धू तो अड़ गए। अब ये अड़े क्यों?
उस समय समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि नवजोत सिंह सिद्धू का अड़ना अपने आप में एक हास्यास्पद था कि उनको काम से मतलब है या DGP से मतलब है। DGP कोई भी हो भाई, पार्टी में सब सत्ता में सरकार तुम्हारी है, तुम प्रदेश अध्यक्ष हो, तुम मुख्यमंत्री को कहोगे तुम्हारे हर काम हो जाएंगे। लेकिन DGP के पोस्ट पे जो अड़ना है, इसी से कुछ डाउट हो रहा था कि ये जो नवजोत सिंह सिद्धू है, आखिरकार ये DGP को अपना आदमी अपना आदमी, ये कोई होता है कहीं? सारे आदमी अपने होते हैं भाई, आईपीएस अधिकारी, आईएएस अधिकारी जितने प्रदेश के हैं उसमें कोई अपना कोई पराया नहीं होता। जिसकी सत्ता होती है, जो मुखिया होता है, ये अधिकारी उसके ऑर्डर को फॉलो करने के लिए बाध्य होते हैं निश्चित रूप से। लेकिन जिस तरह से ये जो है चट्टोपाध्याय के पीछे पड़े नवजोत सिंह सिद्धू, इन्हीं को बनाऊंगा, वो अब पता लग रहा है जब Modi जी की सुरक्षा में चूक और षड्यंत्र चीजें सामने आ रही हैं। क्योंकि मुझे लगता है और कोई DGP ऐसा नहीं होगा जो तीन महीने के लिए रिस्क लेगा, क्योंकि चुनाव है। ये नवजोत सिंह सिद्धू जी कोई मैच नहीं है कि कुछ भी हो सकता है, बॉल इधर जा सकती है उधर जा सकती है। ये जो अधिकारी होते हैं इनके पास सारी सर्वे रिपोर्ट होती है। सब अधिकारियों को Punjab में ये पता है कि Punjab में कांग्रेस की सरकार दोबारा नहीं आ रही है, और ऐसे में कोई केवल मुख्यमंत्री को खुश करने के लिए या किसी प्रदेश के अध्यक्ष को खुश करने के लिए अपनी नौकरी को दांव पे नहीं लगाएगा, अपनी साख को खराब नहीं करेगा। और इसलिए अधिकारी ये कोशिश करते हैं कि काम ठीक किया जाए, लेकिन कोई कोई अधिकारी ऐसा है जो पार्टी का कार्यकर्ता बन जाता है। हमने ये चीजें पश्चिम बंगाल में भी देखी, और चट्टोपाध्याय तो आते वहीं से हैं। Punjab के जो पश्चिम बंगाल के लोग हैं, मैंने उनसे बात की, कुछ लोग जो इनको जानते होंगे वो कहते हैं साहब क्या बताएं कि ये बड़ी पोस्ट पर हैं इसलिए कुछ बोल नहीं सकते, पर ये कुछ भी कर सकते हैं पार्टी को खुश करने के लिए। तो इसलिए चीजें समझ में आ रही थी। और आज जो Modi जी की चूक में हमने देखा कि इन्हीं DGP ने, ये जो नवजोत सिंह सिद्धू के पसंदीदा यार हैं, इन्हों की वजह से ही आज जो देश के प्रधानमंत्री की जान को खतरा हुआ, इन्हीं की वजह से हुआ, क्योंकि रोड क्लियरेंस इन्होंने ही दिया। ये रोड, रोड क्लियरेंस ना देते तो बाकी लोग, आपको बताएं वहां जो कैप्टन Amarinder सिंह है वो कह रहे हैं कि मैं भी उसी रास्ते से होके गया हूं, उसी पुल के ऊपर से उतर के गया हूं, तो मैं उस रास्ते में नहीं गया जहां आंदोलनकारी बैठे हैं, दूसरी तरफ से गया। और तीन वैकल्पिक मार्ग ये SPG के द्वारा पूछे गए थे, तो ये DGP जानबूझकर उस रास्ते की क्लियरेंस क्यों दी जिस रास्ते पर प्रदर्शनकारी बैठे थे। ये जो कह रहे हैं ना अचानक में आ गए, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब बैठे थे पहले से, ये बताया गया है।
और इसलिए ये गंभीर मामला बनता है और इसलिए अब ये सबूत है, ये पता चलता है कि ये जो सिद्धार्थ चट्टोपाध्याय को बनाने के लिए नवजोत सिंह सिद्धू अड़ रहे थे, उसके पीछे का एक कारण यही था कि वो उनका इस तरह का आदमी है कि जो कहेंगे वो करेगा। और इसलिए लग रहा है इसमें कि नवजोत सिंह सिद्धू, देखिए कई बार बॉडी लैंग्वेज और बातचीत से पता लगता है, चन्नी को देखने से तो लगता ही है कि कोई ज्यादा समझ नहीं है, माफ करना मैं ऐसे शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन उस तरह का मैच्योरिटी नहीं है जैसी एक CM में बोल्डनेस होनी चाहिए। नहीं तो प्रधानमंत्री Modi की सुरक्षा में इतनी बड़ी चूक हुई तो कोई ये कहे कि गोली तो चली ही नहीं, पत्थर तो मारा ही नहीं, उनके पास तो कोई था ही नहीं। मतलब आप समझ ही नहीं रहे हैं कि देश के प्रधानमंत्री को 20 मिनट एक पुल पे खड़ा रहना पड़ा सेंसिटिव एरिया में। आप सॉरी बोलने के बजाय, माफी मांगने के बजाय, अधिकारियों पर कार्रवाई करने के बजाय आप ये कह रहे हो जी कुछ हुआ ही नहीं, मतलब कुछ होगा तो कुछ करोगे। तो ये मैच्योरिटी दिखाती है चन्नी की, लेकिन मजबूरी दिखा रही है चन्नी की भी कि मजबूर देखिए कितना है कि उसकी DGP कोई सुनता ही नहीं है, पुलिस के अधिकारी हो या प्रशासन के, वो चन्नी से ज्यादा माना सिद्धू की मानते हैं। और नवजोत सिंह सिद्धू जो ये कह रहा है कि कोई सिक्योरिटी थ्रेट तो था ही नहीं, इसमें इतना घबराने की क्या जरूरत है। ये चरणजीत सिंह चन्नी भी सेम कह रहे हैं कि Punjab को बदनाम किया जा रहा है, पंजाबियत को बदनाम किया जा रहा है। नवजोत सिंह सिद्धू कई भाषणों में बोले कि पंजाबियत को और Punjab को बदनाम करने की साजिश की जा रही है भाजपा द्वारा, Modi जी की जान को कोई खतरा थोड़ा ही था, लेकिन वो ऐसा जता रहे हैं जैसे कि खतरा हो। तो Punjab में बताओ कहां है। तो भाई मैं पूछना चाहता हूं आपसे, नवजोत सिंह सिद्धू जी जरा जवाब दें और चन्नी भी जवाब दें कि पूरे Punjab के अंदर लगभग सत्तर हजार पुलिसकर्मी हैं, उन सत्तर हजार में जो लगभग के आंकड़े मैं बता रहा हूं मेरे पास है कि दस हजार पुलिसकर्मी केवल एमपी, एमएलए और ग्राम प्रधान तक की सिक्योरिटी में लगे हुए हैं। कोई ग्राम का प्रधान है उसने सिपाही सिक्योरिटी में ले रखे हैं, कोई जिला प्रमुख है उसने सिक्योरिटी में ले रखे हैं, निगम पार्षद है उसने भी सिक्योरिटी, मतलब पुलिस के दो गार्ड होना या जितने ज्यादा गार्ड होंगे ये एक फैशन बन चुका है Punjab में। उनको खाकी के बजाय काली ड्रेस और पहनाने लगे, कमांडो बनाकर, और बेचारों को जीप पे खड़ा करके ले जाते हैं। मैंने देखा है चंडीगढ़ दिल्ली मार्ग पे कई बार मेरा जाना हुआ है, तो अगर नेताजी आ रहे हैं तो वो बेचारे खुली जीप में बैठे रहेंगे, मतलब सर्दी हो गर्मी हो बरसात हो, आप बिल्कुल उनको बंधुआ मजदूर की तरह इस्तेमाल करते हैं। और जो ये नवजोत सिंह सिद्धू बोल रहा है कि कोई थ्रेड नहीं था, नवजोत सिंह सिद्धू जी मैं आपसे पूछता हूं, आप साठ सिक्योरिटी गार्ड को लेकर चलते हो, साठ को क्यों लेके चल रहे हो? एक केवल प्रदेश के अध्यक्ष हो तुम, हैं? उत्तर प्रदेश के अध्यक्ष को देखो, क्या उनके पास पचास साठ गार्ड हैं? केवल एक पुलिस वाला साथ में रहता है, लोकल पुलिस जहां पहुंचते हैं फिर वो व्यवस्था करती है। ट्रैवलिंग में आप 24 घंटे 60 पुलिसकर्मियों को लेकर घूम रहे हो, आपके इर्द गिर्द रहते हैं। क्यों रहते हैं भाई? जब सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है, Punjab सब शांत है, तो आपने फैशन बनाया हुआ है और आपने पुलिसकर्मियों को दुरुपयोग में लाया हुआ है। हर आदमी को देख लो, इनको कोई पूछने वाला नहीं है कि टैक्स पेयर का पैसा, सरकार का पैसा इस तरह से दुरुपयोग हो रहा है कि आपने सिक्योरिटी ले रखी है इतनी बड़ी, तो आप दूसरी तरफ पीएम की सिक्योरिटी में वहां दस हजार कर्मी कुल बता रहे हो तैनात कर रहे थे, जिनसे रास्ता खाली नहीं हुआ। पुलिस खराब थोड़ा ही है, पुलिस तो Punjab की ऐसी है कि एक एक जट खड़ा है वो उठा के हाथ से फेंक दे, लेकिन आप उनको आदेश नहीं देंगे। तो ये दिख रहा है कि खास तौर पे सारी कारस्तानी जो ये हुई है, ये दिल्ली में जो गांधी खानदान है, अभी तो उनका कनेक्शन सामने आ रहा है, क्योंकि चन्नी जी ने बता ही दिया कि मैंने तो प्रियंका गांधी को सारा कुछ बताया था, इसका मतलब यहीं से निर्देश चल रहा था। इन्होंने ही चट्टोपाध्याय को DGP के लिए कहा होगा कि अपना ऐसा आदमी बनाओ जो अपनी नौकरी को भी दांव पे लगा दे, जेल जाने को तैयार हो जाए, वो हमारा वफादार रहे, हम जो कहें वो करे। तो चट्टोपाध्याय ने शायद वो सिद्ध कर दिया है, क्योंकि पार्टी आला कमान ने और दिल्ली के गांधी खानदान ने कहा होगा कि Modi जी की जान को खतरे में डालो। ये तो किसी कारण से जो उनकी योजना थी विफल हो गई कि देश का दुश्मन कोई हमला नहीं कर पाया या ये आंदोलनकारी हमला नहीं कर पाए, नहीं तो हमने देखा है कि कितनी बार कितने नेताओं के ऊपर इन्होंने तलवार से, भालों से हमले कर दिए हैं। तो ये एक बड़ी साजिश का पटाक्षेप हुआ है, लेकिन इसमें सबसे ज्यादा आप देखेंगे तो वो नवजोत सिंह सिद्धू का जो यार है DGP, जिनको अब हटा दिया गया है, उन्होंने अपनी नौकरी को दांव पर लगाया है। और जो कानून के जानकार हैं, जो SPG एक्ट को जानते हैं, वो कहते हैं कि निश्चित रूप से इसमें चट्टोपाध्याय जो पूर्व DGP हैं उनकी नौकरी तो जाएगी, लेकिन उनको जेल भी हो सकती है। ये जो ड्रामा है Punjab में चल रहा है, पुलिस को लेकर राजनीतिक टूल की तरह इस्तेमाल किया जा रहा है, लेकिन ये Punjab वासियों को देखना है कि उनको किस तरह की सरकार चाहिए। इस तरह से शोबाजी के लिए पुलिस कर्मियों का दुरुपयोग करने वाली और नशाखोरों को और पाकिस्तान की बड़ाई करने वाली सरकार चाहिए, या उनको एक ऐसी देशभक्त सरकार चाहिए कि जो विकास करे, क्योंकि विकास में रोड़ा ये कांग्रेस बनती है। भाजपा की सरकारें जहां हैं, आप उत्तर प्रदेश का उदाहरण देख लीजिए कि वहां जिस तरह से योगी जी ने काम किए हैं, वो कभी भी Punjab में कब से हो, अगर BJP की सरकार होती तो आज Punjab भी इसी तरह चमक रहा होता। वंदे मातरम।